मेरा अगला सवाल यही था कि क्या आप randomly अपनी photo share कर देता है किसी को भी ठीक है या फिर क्या होता है Facebook पे बहुत लोगों को आदत होती है अपनी घर की pictures डालने का जब आपको कोई friend request भीजता है और आप उसे randomly accept कर लेता हो ना तो वो photos भी access कर लेता है तो वहाँ पर होती है समस जाएंगे लेकिन एक bunch of people ऐसे होंगे जो कि यह काम करते होंगे और यहीं से समस्या पैदा होती है अगर आप किसी भी random बंदे से friend request आप access accept कर लेते हो उसके बाद उनसे photo share करते हो फिर बात इतनी लंबी आगे तक बढ़ जाते कि आप लोग intimate videos भी share करते हो तो वहाँ पर होत जान से देखेंगे तो अगली बार ऐसा कुछ भी होता है तो आप लोग और जादा सचेत रहेंगे और आप लोगों को हमेशा इध्यान रहेगा कि हाँ अरविन सर ने बताया था A2 motivation में discuss किया गया था कि अभी तक तो हमने नहीं किया और आगे भी यह गलती कभी नहीं करनी तो ना ही किसी से randomly ऐसे ही friend request आया उसे accept करनी है जब तक आप उसे ना जानते हो ना ही किसी से अपनी personal photo share करनी है और ना ही किसी को intimate videos या ऐसी photo share करनी है जो की बहुत personal होती है नहीं करनी है अब इसके बारे में parents तो बात नहीं करने वाले अगर आप parents हो जाके पूछोगे मतलब क्या ही बता हूं बहुत अच्छी बात है अगर आपके parents ऐसे हैं जो कि खुले दिमाग के हैं तो वो आपसे discussion करते हैं तो ऐसा करना चाहिए लेकिन थोड़ा है नहीं conservative महौल है बट फिर भी जिनके parents ऐसे हैं जो कि इस बात को समझते हैं कि बच्चों बच्चे first नहीं जाए उससे पहले उनसे बात कर ली जाए तो वो बहुत अच्छी बात है